गीता पूरा विश्व समझता था कि क्या है, लेकिन भागवतम कोई नहीं जानता था क्या है। आज भागवतम का परिचय पूरे विश्व भर के कोने कोने में अगर किसी के माध्यम से मिला तो वो प्रभुपाद जी को इसका श्रेय जाता है। और प्रभुपाद जी ने इसके लिए प्रयास किया। तो एक शुद्ध भक्त सिर्फ अपने शब्दों से ही नहीं सिखाता, एक शुद्ध भक्त अपने आचरण, अपने उठने बैठने चलने, जैसे कि krishna से प्रश्न किया अर्जुन ने कि स्थित प्रज्ञा का भाषा, कि उसका व्यवहार कैसा होता है, उसी प्रकार से एक शुद्ध भक्त अपने हर कार्य से सिखाता है। श्रुति कीर्ति प्रभु एक बार कह रहे थे कि कि वो प्रभुपाद जी के साथ एक फ्लाइट में एक और भक्त के साथ ट्रेवल कर रहे थे और प्रभुपाद जी के लिए उन्होंने वो पफ्ड राइस, मूढ़ी, वो प्रभुपाद को फ्लाइट में प्रसाद के रूप में सर्व करी। और जब प्रभुपाद ने जितना पाना था पाया, और पाने के बाद जो बचा महाप्रसाद था वो श्रुति कीर्ति प्रभु के पास आ गया और श्रुति कीर्ति प्रभु ने आधा सहयोगी भक्त के सामने रखा और अपने सामने सीट में ट्रे के ऊपर आधा रख दिया। और वो श्रुति कीर्ति प्रभु खा रहे हैं और इतने में जो एयर होस्टेस थी उस फ्लाइट में, उसने देखा ये लोग क्या खा रहे हैं जो हमने सर्व तो नहीं किया। उसने हाथ डाला और श्रुति कीर्ति प्रभु की प्लेट से उठा लिया। और श्रुति कीर्ति प्रभु हैरान, ऐसा कभी होता नहीं है, और वो भी एक महाभागवत का महाप्रसाद उठा लिया इसने। और श्रुति कीर्ति प्रभु ने srila prabhupada की ओर देखा तो प्रभुपाद की तरफ देखकर श्रुति कीर्ति प्रभु कहते हैं ये बड़ा अजीब है, ऐसा कैसे हो सकता है कि कोई ऐसा कर सके। सो srila prabhupada जी ने मुस्कुराए और अपने काम में लग गए। और इतनी देर में वो इस जो एयर होस्टेस थी आई और प्रभुपाद को कहती है, Swami ji can we serve you something, क्या हम आपकी कोई सेवा कर सकते हैं? तो श्रुति कीर्ति प्रभु कहते हैं नहीं, हमारे जो डाइट है वो बहुत रिस्ट्रिक्टेड होती है और हम ऐसा बाहर से कुछ खाते नहीं है। तो उसने कहा स्वामी जी एटलीस्ट मिल्क और फ्रूट्स। तो कुछ देर में तीन ग्लास दूध और कुछ फल लेकर आ गई। और प्रभुपाद ने उसको देखकर कहा कि women has natural propensity of serving, स्त्रियों में सेवा करने की स्वाभाविक एक प्रवृत्ति रहती है। अब जब ये कथा श्रुति कीर्ति प्रभु जी सुना रहे थे, ऑडियंस में बैठा एक संकीर्तन भक्त खड़ा हुआ और संकीर्तन भक्त ने कहा कि श्रुति कीर्ति प्रभु, ये फ्लाइट जो थी मेक्सिको से कराकस के लिए थी। और वो संकीर्तन भक्त बोला कि श्रुति कीर्ति प्रभु, मैं मेक्सिको में एक बार ग्रंथ वितरण कर रहा था और मैं मेक्सिको के एक ऐसे कॉर्नर में था जहां पर कोई अपेक्षा भी नहीं की जा सकती थी कि कोई प्रचारक पहुंचेगा यहां तक, और मैं डोर टू डोर जाकर गीता बांट रहा था, प्रभुपाद बुक्स को डिस्ट्रीब्यूट कर रहा था। तो एक दरवाजे को जब मैंने खटकाया तो एक स्त्री निकली और उसने मुझे देखा कि एक भक्त ग्रंथ बांटने कुछ आया है, कुछ पवित्र किताबें बांट रहा है, तो वो मुझे घर के अंदर ले गई। और जैसे ही घर के अंदर ले गई तो मैंने देखा उसके घर में krishna के चित्र लगे हुए थे और उसने मुझे अपना ऑल्टर दिखाया। वो ऑल्टर में हमारी पूरी गुरु परंपरा थी और मैं देखकर हैरान हो गया। और मैंने उससे पूछा कि आप कभी क्या भक्तों के संपर्क में आए कभी इतिहास में? तो उसने बोला हाँ, मैंने एक बार आपके स्वामी जी की सेवा की थी फ्लाइट में जब मैं एयर होस्टेस थी, और उस समय आपके स्वामी जी का मुझे महाप्रसाद मिला था। और उसके बाद दस वर्षों के बाद जब मैंने नौकरी छोड़ी तो मुझे कोई भक्त मिला आपकी संस्था का, उसने मुझे स्वामी जी के ग्रंथ दिए और वो बस पढ़ा मैंने और वो मेरे भौतिक जीवन का अंत था। तो एक शुद्ध भक्त का आचरण, उसका संग, उसका व्यवहार, उसका संपर्क हर प्रकार से शुद्ध कर देने वाला है। और ये प्रभुपाद जी के जीवन चरित्र में दिखाई देता है कि सिर्फ उन्होंने शब्दों से नहीं, अपनी उपस्थिति से जो प्रचार किया बारह वर्षों के अंदर, वो कहीं अधिक प्रभावशाली है। इसीलिए प्रभुपाद जी के शिष्यों ने इतनी कड़ी मेहनत क्यों की? क्योंकि उन्होंने प्रभुपाद को कड़ी मेहनत करते हुए देखा krishna के लिए, प्रभुपाद के उदाहरण को देखा। इस कारण से प्रभुपाद के शिष्यों ने इतनी कड़ी मेहनत की प्रभुपाद के सामने उनके इस आंदोलन को प्रचार प्रसार करने के लिए।